हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है प्रभाव। ऐसा क्या खिला दिया तुमने माँ को जो उनका पेट खराब हो गया? ऑफिस से घर आए विशाल ने माँ को पस्त देख प्रियंका पर भड़कते हुए पूछा। सासू माँ भी चुपचाप लेटी हुई थी, मुंह से एक शब्द ना निकाल रही थी। प्रियंका नमक चीनी का घोल लेकर जल्दी जल्दी आ रही थी और कमरे से प्रियंका का हाथ पकड़कर खींचते हुए अपने कमरे में ले गया। प्रियंका, माँ हमेशा तो यहाँ रहती नहीं हैं, कुछ दिनों के लिए ही आती हैं। गांव में उनका खान पान रहन सहन सब सादा है और तुम अपनी ऊट पटांग चीज़ें माँ को खिलाकर बीमार कर देती हो ताकि वो यहाँ नहीं आए। दूसरे कमरे में बच्चे आपस में कानाफूसी कर रहे थे, पर विशाल के जोर से बोलने की वजह से सब डरे हुए थे। बोलती क्यों नहीं हो, ऐसा क्या खिला दिया माँ को जो उनका पेट खराब हो गया? प्रियंका के हाथ से गिलास ले माँ को पानी पिलाया। सही कह रहा हूँ ना, ये सास है ना तुम्हारी, इसलिए परवाह नहीं करती हो। अपनी माँ होती तो बहुत परवाह करती। सब समझ रहा हूँ तुम्हारे इरादे को। विशाल माँ की तबीयत खराब देख बिफर पड़ा था और अनाप शनाप बोल रहा था। हो गया तुम्हारा बोलना या कुछ और बाकी है? जल्दी से वो भी उगल दो। प्रियंका भी आपा खोते हुए बोली, हो गया, अब बोलो। प्रियंका की आवाज़ से उसे लग गया कि वो गलती कर रहा है उस पर चिल्लाकर। आज बच्चे, प्रियंका आगे कुछ कहती उससे पहले दोनों बच्चे दरवाज़ा खटखटाने लगे। आ जाओ, जैसे ही विशाल ने कहा दोनों आकर प्रियंका के पास खड़े हो गए। क्या हुआ, तुम दोनों तो पढ़ाई कर रहे थे ना, फिर यहाँ क्या करने आ गए? विशाल तल्ख तेवर में बोला, पापा आप घर आते दादी की हालत देख मम्मा पर गुस्सा करने लगे। पर एक बार भी ना तो ठीक से पूछा ना दादी ने मुंह खोला। सच सुनना आपको या मम्मी पर गुस्सा करना, ये सोच लो पहले। हम अब बच्चे नहीं रहे पापा, आप इस तरह बात बात पर मम्मी को डांटते रहते हो, ये देखकर हमें जरा भी अच्छा नहीं लगता। ये हमारी माँ है, जैसे दादी आपकी माँ, बड़ी बेटी नीरू ने विशाल से कहा। विशाल को आभास होने लगा कि बच्चे सच में अब बड़े हो रहे हैं और जो देखेंगे उसका असर भी उन पर होगा। शब्दों में नरमी लाते विशाल दोनों बच्चों से सॉरी बोले और बोले, अब बताओ दादी ने ऐसा क्या खाया है? पापा आज मम्मी पास के सुपरमार्केट से सामान लाने जा रही थी। हमने अपने लिए डोनट लाने को कहा। जब हम सब खा रहे थे तो दादी ने कहा, क्या खा रहे हो तुम लोग? माँ से बोली, बहू तुम भी खा रही हो, बस मुझ बुढ़िया को देते नहीं बना। आने दो विशाल को, कहूँगी सब अकेले अकेले खाते, मुझे कुछ ना देते। तब हमने कहा, दादी ये डोनट है, तुम्हें मैदे की चीज़ें खाने से पेट में तकलीफ होती है ना, इसीलिए नहीं दिया। पर वो गुस्से में बड़बड़ करने लगी। तब मम्मी ने थोड़ा सा डोनट दादी को दे दिया। फिर उन्हें अच्छा लगने लगा तो बोलती, पूरा दो खाऊंगी, और हमारे मना करने पर भी ज़बरदस्ती खा ली। अब आप बताइए किसकी गलती है? निपुण ने कहा। और दादी मम्मी को डांट खाते देख रही थी, पर एक बार भी नहीं बोली वो क्या खाईं।
और मम्मी की गलती भी नहीं थी, फिर भी वो चुप थी, नीरू ने कहा। विशाल चुपचाप वहाँ से उठा और माँ के पास गया। माँ प्रियंका ने तुम्हें क्या खाने को दिया था? वो तो कह रही दोपहर में बस आपने हल्का खाना खाया था, उससे तकलीफ हो ऐसा नहीं लग रहा। बच्चे तो डोनट खाए थे, वो बता रहे थे आपका भी मन कर रहा था, पर आप शायद नहीं खाईं। विशाल ने माँ से पूछने के ध्येय से पूछा। हाँ वही तो खिला दिया सबने, ये कहकर खाकर देखो बहुत टेस्टी है। अब मुझ बुढ़िया को क्या पता वो क्या चीज़ है, पूरा एक खिला दिया। माँ ने अपनी गलती छिपाते हुए कहा, माँ तुम अपना ध्यान नहीं रखोगी तो कोई भी तुम्हारा ध्यान नहीं रख सकता। बच्चों ने सब बता दिया है मुझे, सब तुम्हें मना कर रहे थे, फिर भी तुमने खा लिया, अच्छी लगी तो। जब पता है तुम्हारा पेट कमज़ोर हो चला है। तुम्हें हल्का और सुपाच्य खाना खाना चाहिए। तुम डोनट खा बैठी, थोड़ा सा खा लेती टेस्ट लेने के लिए, पर पूरा एक, क्या बोलूँ माँ तुम्हें भी। प्रियंका को डांट रहा था, फिर भी तुम चुप रही। विशाल माँ की हरकत से हताश हो बोला, बेटा मुझे अच्छा लगा इसलिए खा ली। वैसे तो तू जानता ही है कितना परहेजी खाना खाती हूँ, पहली बार देखा ऐसा कुछ। फिर बच्चों के साथ बहू को भी खाते देख लगा ये बच्चे ही नहीं बड़े भी खाते हैं, कब तक मुंह पर ताला लगा कर रखूँ तू ही बता। फिर जब पेट में तकलीफ होने लगी तो डर गई थी। इसलिए चुप्पी लगा गई। माँ ने दुखी होकर कहा, सब समझ रहा हूँ माँ, पर तुम्हें तकलीफ में देख मुझे अच्छा नहीं लगता, बस इसलिए आपा खो बैठा। देखो स्वाद के चक्कर में अब दवाई और खिचड़ी पर आ गई। मन कर रहा तो बस थोड़ा खा लो, पर ऐसे पेट को नुकसान कर खाने का क्या मतलब। माँ को कह दवाई देकर विशाल वहाँ से उठकर प्रियंका के पास गया और माफ़ी मांगी। अब से बच्चों के सामने अपने व्यवहार पर कंट्रोल करना होगा। जब भी आपा खोने लगूंगा तुम मुझे संभाल लेना। मैं भी नहीं चाहता मेरे बच्चों पर इसका कोई दुष्प्रभाव पड़े। विशाल ने प्रियंका का हाथ पकड़कर कहा। प्रियंका समझ रही थी विशाल माँ से बहुत ज़्यादा लगाव रखते और ऐसे में वो गुस्सा स्वाभाविक है। और आज उसके बच्चों ने भी तो वही किया, अपनी माँ पर बेवजह गुस्सा करते देख पापा के सामने जा माँ की तरफदारी कर बैठे। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।